थाना बीटा टू पुलिस द्वारा मर्चित नेवी अधिकारी के घर हुई डकैती की घटना का परदाफाश दो महिलाओं सही छे डकैत गिरफतार कवजे से नकदी सोने चांदी और आर्टिफीशल जुएलरी अने कीमती समान विरेशी मुद्रा बरामद घर का भेदी लंका ढाये जी हाँ इस केस में यह मुआवरा बिल्कुल सटिक बैठता है गौत लबे की बीते पास सितंबर को बीटा वन में एक मर्चिंट नेवी अधिकारी के घर डाका डाला गिया था जब बीटा टूप पलीस ने इसकी चानबीन शुरू की और घर की नौकरानी और घर के भुजूर के केर टेकर को खंगाला गिया उनका टो लिया गिया तो मामला पूरा खुल कर सामने आ गया दरसल इसी घरेलू नौकरानी जो पिछले आठ साथ से इस घर में काम कर रही थी और केर टेकर ने अपने परिवार वालों के साथ मिलकर पूरी साजी शर्ची और इसमें मुरादाबाद फरुकाबाद में सक्रिय पंखिया गिरो की सहायता ली गई और बकाईदा उनके बदमाश यहां आए और समने मिलके डिहां डाका डाला था इसमें रेकी भी की गई थी इस मामले में एक प्रेस कॉंफरेंस का आयोजन बीटा टू थाना में किया गया इस मारे में हम सुनेंगे डी सी पी अभिशेक बर्मा को लेकिन उससे पहले आप सभी से एक गुजारिश अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल ग्रेन ओन्यू सब्सक्राइब ने किया है तो उससे तुरंट सब्सक्राइब करें बेल आइकन को क्लिक करें जो भी महत्मून खबरे हैं उससे आप जूड़े रहेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंट मिल जाएगा तो अब सुनते हैं अभिशेक वर्मा जो डी सीपी ग्रेटर नौइडा है इस पूरे मामले का परदाफाश पुलिस ने कैसे किया कैसे पुलिस इन डकैतों तक पहुंची और गिफ्तार किया पूरा भी वरंट दे रहें अभिशेक वर्मा सुनते हैं तो के अंतर के ताने ओली बीटा वन कॉलोनी में एक सरवग जैन जी का परिवार रहता है जो मर्चेट नेपी में काररत हैं दिनांख पाँच नौबाइस की अर्ली मॉर्निंग लगबग धाई से साड़े चार के बीच में इनके घर में कुछ अग्यात बदमाश गुशे थ साथ में कुछ रुपए और जेवरात अन्य चीजे और विसी जो ले करके लोग परार हुए थे जब टकैती की सुचना पुलिस को जैसे ही प्राप्षी तो सभी उचदिकारी तोरा मौका मौयना किया गया था और साथ में जो घर में काम करने वाले सभी व्यक्ति हैं सभी प कहती की घटना जो घर में काम करने वाली एक नौकरानी थी उनके द्वारा जिसका नाम सीमा है उसके द्वारा और उनके पती और पती के अन्य मित्रों द्वारा इस घटना को अंजाम दिया गया इस घटना में सीमा के पती संदीप और उनके दोस्त अमन इन लोगों द्वा सीमा के जो पती संदीब, आमन, जनकार सिंग और अन विक्तियों द्वारा जिनकी पहचान अभी हुई है जो फरुखाबा शाजाहनपुर के डकैत बताए जा रहे हैं उनके द्वारा घर में घुश करके डकैती को अंजाम दिया गया और सोना चांदी समान लूट के फरार हु जो उसमें अब तक अभियुक्त गिरफतार हुए हैं जैसे घर की काम करने वाली नौकरानी सीमा और पिंकी जो जनकार सिंग है जो डकैतों के संपर्व में थे जो डकैतों को ले करके घर के अंदर घुसे थे उनकी पत्नी क्योंकि उन्होंने पूरा समान अपने पास शिप के हैं और अन्समगरी भी है जो इनके परिवार से डकैतों दोरा लूट ली गए थी बीटा टू पुलिस दोरा एक बहुती सारानिय कार किया गया है और बीटा टू पुलिस की सभी जनपद नोईडा की तरफ से कमिशनर सर की तरफ से सराना की गई है और इसमें जो बचे प्रेस कॉंफरेंस कर पूरी जानकारी दी हमारी भी एक गुजारिश आप से अगर आपके घर घरेली सहायक है नोकरानी है तो उसका पुलिस वेरिफिकेशन तुरंट कराएं खुश रहें सुरच्छित रहें फिलाल इस खबर में इतना ही और एक बार फिरे गुजारिश मह खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल ग्रेनों यूज तुरंट सब्सक्राइब करें नमस्कार